हेलो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। राधे राधे सभी को। तो lauki के kofte खाने का मन था, लेकिन डीप फ्राई नहीं करना चाहती थी तो मैंने इस तरीके से बस एक चम्मच से भी कम तेल में lauki के kofte बनाए और खाए। बहुत ही अमेजिंग बने हुए थे, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट था जैसा डीप फ्राइंग में आता है। तो आपको ये तरीका अच्छा लगे तो आप ट्राई कर सकते हो, अगर किसी दूसरे तरीके से बनाते हो तो वो भी मुझे बता सकते हो कमेंट में। सबसे पहले थोड़ी सी lauki ली हुई है, lauki को हमने छील करके धो करके कद्दूकस कर लेना है। तो lauki का जो बीज वाला हिस्सा है वो मैंने कद्दूकस नहीं किया है, यहाँ पे नहीं लिया है। और मैं दो लोगों के लिए बना रही हूँ, मैं और मेरे हस्बैंड, तो इतनी lauki सफिशियंट है। अब इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्ची, थोड़ा सा हरा धनिया और नॉर्मल जैसे हम थोड़े बहुत मसाले डालते हैं, आप चाहें तो इसमें अदरक वगैरह भी डाल सकते हो। मैं काफ़ी सिंपल रखने की कोशिश कर रही हूँ। और अब इसमें मैंने बहुत ज़रा सा ही नमक डाला हुआ है, दो तीन पिंच। और अजवाइन बहुत ही अच्छी इसमें जाती है, तो अजवाइन यानी डालना ही डालना है आपने। साथ में आप चाहो तो जीरा भी डाल सकते हो, अगर अजवाइन आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर दो। और अब हमने डालना है यहाँ पर बेसन। बेसन बाइंडिंग के लिए रहेगा तो बेसन और कम ही यूज़ कर रही हूँ। साथ ही साथ जो lauki ग्रेट करी है उसका पानी निचोड़ कर मैंने नहीं निकाला है, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर मैं पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करूँगी। अब यहाँ पर एक चुटकी डाला है मैंने सोडा, आगे बताऊँगी सोडा किस लिए डाला है, तो आप भी सोडा ज़रूर डाल लेना, एक चुटकी ही डालना। अब इसके बाद मैं यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ, रेडीमेड वाला, आप ताज़ा तुरंत बना के भी डाल सकते हो। अब बस इसमें पानी डालने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि lauki का ऑलरेडी पानी अभी रिलीज़ होगा, उसमें काफ़ी सारा जूस था lauki का। और थोड़ा सा बेसन कम लग रहा है इसलिए मैं थोड़ा बेसन और डालूँगी यहाँ पे, ताकि बाइंडिंग अच्छे से हो सके। और इसको एक बार फिर से अच्छे से हम मिला लेंगे। बस अब ये घोल तैयार है। आप चाहें तो lauki जो है ना उसको कपड़े में निचोड़ के उसका पानी भी हटा सकते हो। अब यहाँ पर अप्पे पैन मैंने लिया है, अप्पे पैन में थोड़ा थोड़ा सा बिल्कुल ऑयल ऐड कर रही हूँ। और अब इसमें हम बैटर डालते जाएंगे जितना इसमें आ जाए उस हिसाब से। और अब कवर कर देंगे धीमी आंच पे एक मिनट के लिए। देख सकते हो सोडा की वजह से ये फूल गए हैं, तो सोडा इसीलिए डाला है ताकि ये अच्छे से फूलें और अंदर से बहुत ही अच्छी तरीके से पक सकें। तो चार से पाँच मिनट इनको मैंने दोनों तरफ से पका लिया है। आपको तोड़ के दिखाती हूँ, देखो अंदर से बहुत अच्छे से बेसन पक गया है। और अगर आपके पास में अप्पे पैन नहीं है तो आप इसे रोटी वाले तवे पे या पराठे वाले तवे पे थोड़ा तेल लगा करके छोटे-छोटे इसी तरीके से आप बना सकते हो। और अब यहाँ पर कढ़ाई में तेल लिया मैंने सरसों का, और तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें थोड़ा तेज़ पत्ता डालेंगे एक छोटा, और जीरा डाल करके इसमें हम प्याज डाल देंगे। मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट करके लिया हुआ है यहाँ पे, और प्याज को बहुत ही अच्छी तरीके से हमने यहाँ भुनाई कर लेनी है।
तो जैसे कि मैंने बताया कि तेल कम लगे और मेहनत भी कम लगे, इसलिए यहाँ आप प्याज को पीस करके भी ले सकते हो। डिपेंड करता है, क्योंकि यहाँ क्वांटिटी मैं कम बना रही हूँ, दो ही लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए पीसने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा ग्रेवी भी नहीं बनानी पड़ेगी। अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने डाला तब जब प्याज हमारा अच्छे से भुन गया। अब यहाँ पर थोड़ा सा नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, वही जो हमारे बेसिक मसाले होते हैं वही डाले। तो सबसे कम हल्दी यानी एक चौथाई चम्मच, उससे थोड़ा सा ज़्यादा लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर आपको अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है, धनिया पाउडर ज़्यादा डालना है, थोड़ा पानी डालना है और अच्छे से उसे पका लेना है। इसके बाद में मैंने इसमें दो टमाटर डाले हैं मीडियम साइज़ के और इसको भी हम अच्छी तरीके से अभी गला लेंगे। टमाटर को बहुत अच्छे से सॉफ्ट करना है हमें, तो आप चाहें तो इसे कवर करके और एक दो चम्मच पानी डाल के थोड़ा लो मीडियम फ्लेम में छोड़ दीजिए तभी, क्योंकि टमाटर काफ़ी ज़्यादा हैं तो टमाटर से पानी भी रिलीज़ होगा और इसे पकने में थोड़ा टाइम लगेगा, दो तीन मिनट। और जैसे मैंने बताया आप पीस करके भी यूज़ कर सकते हो सारा मसाला, लेकिन पीसे मसाले फ्राई करने में तेल ज़्यादा लगता है और हेल्थ कॉन्शियस थोड़ा सा होने की वजह से मैं यहाँ पे तेल ज़्यादा अवॉइड ही कर रही हूँ। अब थोड़ी कसूरी मेथी, थोड़ी सी धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती में यहाँ पर जो मैं यूज़ किया है थोड़ी सी डंडी वाली जो धनिया होती है वो यूज़ की है, यानी कि धनिया के जो स्टेम होते हैं, क्योंकि उनमें फ्लेवर ज़्यादा अच्छा होता है और अभी धनिया को पकना है तो स्टेम इसके पकेंगे तो ग्रेवी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अच्छे से इसमें अब हमने फ्राई कर लिया। जब बहुत अच्छी तरीके से आपका मसाला पक जाए, तेल छोड़ दे, तभी आपने इसमें पानी डालना है। पानी आपको अपने ज़रूरत के हिसाब से ही डालना रहेगा, लेकिन क्योंकि यहाँ पर हमने जो है इस तरीके से kofte बनाए हैं और kofte जो है अब कोई भी kofte आप बनाओगे वो ग्रेवी को अब्जॉर्ब करते हैं, सोक करते हैं, तो इसलिए बाद में बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना हो जाए इसलिए यहाँ पानी थोड़ा ज़्यादा रखना है। अच्छे से इसे दो तीन मिनट उबलने दीजिए, उसके बाद ही इसमें ये लौकी के अप्पे या लौकी के kofte जो भी आप कहना चाहो वो डाल दो और फिर इसे कवर करके बस दो मिनट के लिए पका लो। और ये इतने अच्छे बनते हैं, इतने सॉफ्ट बनते हैं, मैंने आपको तोड़ करके भी दिखाया था कितने जालीदार बन के तैयार होते हैं। तो बस जैसे ही दो तीन मिनट तक इन्हें आप उबाल लो, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए आपकी जो रसा है या ग्रेवी है, और बस धनिया डाल दो। इसके बाद में रोटी और चावल के साथ सर्व करो। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक।